सब्सक्राइब करिए BSA News YouTube चैनल को और दबाईए बेल आइकन को ताकि आपको मिले हमारी ख़परें सबसे पहले दोस्तों अगर आप भेरे तुराजगाय अक्वार्ड को एक बहतरीन खिलाडी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों चैनली सूपर किंग्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेले गए जवरदस्त मुकाबले में चैनली सूपर किंग्स के युवा सलामी बलेबाज रितुराज गाय अक्वार्ड ने इतनी शांदार बलेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया जिसके बाद उनके व कौन बहतरी तावरतोर बलेबाज है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों दो अक्टूबर को खेले गए राजस्थान रॉयल्स और चैनली सूपर किंग्स के बीच जबरदस्त मुकाबले में हमें दोनों ही टीम के और से बड़ा ही शांदा लिया क्योंकि उनके अनुसार आबू धाभी की ये पिच्च गेंदबाजों के लिए काफी जादा नुकूल थी लेकिन उनका ये फैसला पूरी तरीके से घलत साबित होता नजर आया क्योंकि चैन्ने सूपर किंग्स के बलेबाजों ने इस मुकाबले में इतनी शांदार बलेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया जिसे देखकर तो संजू सैमसंग की भी पैरो तले जमीन खिसक गई थी बता दें चैन्ने सूपर किंग्स की पारी की शुरुआत करते हुए नजर आये अरितुराज गायकवार जिन्होंने अपनी और टीम की पारी की शुरुआत से ही मैदान पर उत्रे हैं जिन्होंने इस मुकाबले में राजस्थान के किसी भी गेंदबाज को बक्षने की सोची भी नहीं चाहें गेंदबाज जिवा हो या फिर अनभवी हर एक गेंदबाज की उन्होंने जम कर और बराबर पिटाई लगाई बता दे पारी के शुरु ने तीजी बढ़ाई और राजस्थान की गेंदबाजों पर कड़ा प्रहार करना शुरु कर दिया था दोस्तों रितुराज की बल्लेबाजी का तुफान तो हमें तब देखने को मिला जब उन्होंने सोलहवे ओवर में युवा गेंदबाज आकाश शेंग को आड़े हाथ जड़ कर सभी राजस्थान के प्रशंसकों की बोलती बंद करती थी और इस ओवर की आखरी गेंद पर एक गगन चुम्बी छक्का जड़ कर उन्होंने राजस्थान के खेमे में सन्नाटा फैला दिया था और उनकी तुफानी बल्लेबाजी को देखकर तो राजस्थान के ह पहली गेंद पर 103 मीटर का लंबा छक्का लगा कर राजस्थान के गेंद बाजों की धजिया उड़ा कर रग दी और पीसवे ववर के आखरी गेंद पर 108 मीटर का गगन चुम्बी छक्का लगा कर गेंद को तारा मंडल पर पहुँचाने के बाद उन्होंने इस मुकाबले म से लेकर 160 तक पहुचती हुई नजर आ रही थी वो बीसवे ओवर में 189 रनों का विशाल स्कोर खड़ा करने में कामियाब रही लेकिन दोस्तों आप सभी रितुराज गायक वाड की शांदार बलेबाजी को दस में से कितने अंक देना चाहेंगे नीचे कमेंट सक्षन में क कमेंट करके जरूर बताएगा और ऐसी खबरों के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए